हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूटुब चैनल अकाउंट्स की बात में तो दोस्तों मेरे चैनल को ज्यादा ज्यादा लाइक सस्क्राइब एंड सेयर कीजिएगा ताकि ये वीडियो आपके दोस्तों आपके रिलेटिव तक पहुँच सके तो मैं आज आपके लिए ऐलाया हूँ। चैप्टर मेट्रिकस मैट्रिकस होती क्या है एं इस गोल्ड मेट्रिकस ये मैट्रिकस कहलाती है मैट्रिकस को हम लिखेंगे कैसे दोस्तों अब मैं आपको आज वो बताऊँ रहा है जब हम बंद प्रैकेट में माल दीज्ये वन टू थ्र凶हू पाइब दि वन कहलाएगा दोस्तो ये हमारे एक नोटेशन है दोस्तो जो कि A, I, J होता है इसमें I होता है दोस्तो रो और जे होता है कोलम इसमें रो हम किसे कहेंगे और कोलम हम किसे कहेंगे ये जो चीज है दोस्तो ये कोलम कहलाती है और ऐसे में रो कहलाती है तो हमारा हम ये हमारा जो पहला स्थान है दोस्तों ये देखिए I इसमें कैव 1 और J कैआ इसमें 1 तो इसकी value होगी A11 ये 1 है 2 दोस्तों इसकी इसका annotation क्या होगा दोस्तों 2 का ये कोवन सी row है दोस्तों second row है और column कौन सा है दोस्तों यह first column है और इसपे value के 2 ऐसे ही दोस्तों A31 इसमें 3 है A12 यह 4 है A22 यह 5 है और A32 यह 6 है दोस्तों तो दोस्तों आपको समझ में अराम से आई ही गया होगा कि हम value कैसे रखते हैं इसमें अब जैसा कि दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ AIG हमारा notation है notation को हम ऐसे लिखते हैं दोस्तों और हमें एक चीज़ और पता होनी चीए दोस्तों यह जो हमारा matrix है इसमें कितने elements है दोस्तों 6 elements है दोस्तों तो इन 6 elements को हम किस परकार denote करेंगे हम इन elements को denote करते हैं M into N की form में तो दोस्तों इसमें M क्या है और N क्या है यह सवाल उठता है दोस्तों तो दोस्तों जो AI की होती है value वो 1, 2, 3 यह M तक होती है दोस्तों यानि कि AI हमारी row है और row M denote करेगी यानि इसमें row कितनी है दोस्तों? तीन row है तो हम इसको लिखेंगे 3 into और N कितना है दोस्तों? 2 तो यह 3 into 2 की matrix है हमें कभी बोलना पड़े तो हम बोलेंगे 3 by 2 की matrix से यह आप 3 by 2 की matrix बना लिजिए अगर मैं आपको कहूं आप 3 by 2 की matrix बनाइए इसका मतलब है 3 row और 2 column बनाइए ठीक है दोस्तों? तो आगे चलते हैं दोस्तों अब आता है diagonal of a matrix तो देखिए दोस्तों diagonal element of a matrix होता क्या है? तो diagonal element of a matrix दोस्तों होता है अब देखिए दोस्तों इसमें हमने माल लिजिए हमने 3 by 3 की कोई matrix बनाइए जिसमें हमारी value हुई a11, a12, a13, a21, a31, a22, a32, a23, a33 ये दोस्तों 3 by 3 की matrix हो गई? तो दोस्तों अब इसमें जो diagonal element of a matrix क्यालाती है वो होईगी ये यानि की जिन में i और j equal हो तो दोस्तों इसमें i और j equal हो तो हमें अगर कहना पड़े element diagonal of a matrix कौन सी है तो हम इसकी value आईगी a11, a22, a33 a11, sorry दोस्तों a11 तो दोस्तों इसमें a11, a22, a33 diagonal element of a matrix है हम उन्हें कहिंगे जिनकी i और j equal हो इसमें i और j दोस्तों देखें equal है इसमें भी equal है इसमें औरों में किसकी में i और j equal नहीं हैं दोस्तों तो जिसमें भी i और j equal हो जाएं वो diagonal element of a matrix कहला है कि दोस्तों अब आता है principle diagonal of a matrix तो दोस्तों अब ये क्या होती है तो दोस्तों principle diagonal of a matrix कौन से diagonal से होंगे दोस्तों ये तो हमें अगर कहना पड़ जाए principle diagonal of a matrix कौन से हैं तो है one three और four ये तीन हमारे principle diagonal of a matrix हैं दोस्तों तो अब आगे आते हैं दोस्तों matrix के कितने परकार होते हैं तो हम आगे वो करते हैं दोस्तों सबसे पहले स्थान पे आता है दोस्तों row matrix अब row matrix में कौन से matrix हैंगे दोस्तों जो row हो ना हम से पहचानें दोस्तों row matrix जिसमें row आती हो हम इसको row vector भी कह सकते हैं दोस्तों row vector तो दोस्तों अब row one और five ये row बन सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों ये कितने matrix हैं दोस्तों ये one by two की matrix है दोस्तों अब दोस्तों एक मान लीजिए 1 0 3 हो दोस्तों यह दोस्तों कौन सी मैट्रिक्स है दोस्तों यह 1 by 3 की मैट्रिक्स है दोस्तों इन्हें ओडर कहते हैं दोस्तों अगर मैं कहूं यह कितने ओडर की मैट्रिक्स है तो यह 1 by 3 की order की matrix है दोस्तों तो आप अराम से समझ गए होंगे दोस्तों matrix में row matrix हम किसे गए जिसमें हम row को जोड़ों अब दोस्तों अगले नंबर पर आता है column matrix कि दोस्तों column matrix में क्या होगा दोस्तों नाम से देख लीजिए इसे हम column vector भी कहते हैं तो दोस्तों कोलम में 153 यह कोलम मैट्रिक्स है दोस्तों यह कितने बाई कितने की मैट्रिक्स है दोस्तों यह 3 by 1 की मैट्रिक्स है अब हम एक मैट्रिक्स ले रहते हैं 12 यह दोस्तों कितने बाई कितने की मैट्रिक्स है 2 by 1 की मैट्रिक्स है दोस्तों तो दोस्तो आप kolum matrix के बाद हम लेंगे rectangular matrix दोस्तों अब दोस्तो rectangular matrix कोंची होती है rectangular matrix होती है जिसमें m n के बराबर ना हो जैसे 123456 यह दोस्तो कितने बाइ कितने के matrix हुई 2 बाइ 3 की तो इसमें m और n इक्वल नहीं है दोस्तों तो यह rectangular matrix होगी चोथे नमर पे आता है square matrix नाम से समझ जाएंगे दोस्तों नाम जिसमें आगे आप अराम से समझ जाएंगे अब इसमें मालेजिए 123456789 तो यह दोस्तों 3 by 3 के matrix है यानि इसमें m equal to n है तो यह हमारी square matrix है m equal to n मैंने आपको बताया था m और n हम order को कहेंगे m हमारा उसमें i होगा मतलब की row और n हमारे column को denote करेंगे इसमें कितनी row है 3 row है और 3 column है दोस्तों इसके बाद दोस्तों आता है diagonal matrix अब diagonal matrix कोंची होती है दोस्तों diagonal matrix वो matrix होती है दोस्तों जिसके diagonal को छोड़के बाकी सब element 0 हो वो हमारी diagonal matrix है दोस्तों यह square matrix टाइप में होगी मतलब की 3 by 3, 2 by 2, 4 by 4 तो दोस्तों 3 by 3 की matrix है और इसमें diagonal matrix को छोड़के बाकी सारे element 0 है इसलिए diagonal matrix कहलाई अब इसके बाद अब दोस्तों आता है scalar matrix तो दोस्तों scalar matrix कौन सी matrix होती है guess कीजिए दोस्तों नाम से ही पहचान में आ रही है इस matrix को दोस्तों हम ऐसे कहीं है कि जब A, I, J, 0 हो तो I, J के equal नहीं होना चाहिए अगर I, J, K, equal नहीं है दोस्तों sorry दोस्तों अगर I, J, K, equal नहीं है तो A, I, J, 0 होना चाहिए और अगर I, J, K, equal है if I, equal to Z तो दोस्तों A, I, J, क्या होना चाहिए K, K क्या होता है दोस्तों some constant यानि कि दोस्तों कुछ constant word आ जाए तो हम example के तोर पे ले सकते हैं दोस्तों कोई matrix है दोस्तों वो उसके A, I, J, दोस्तों इसके देखिए equal नहीं है तो यह 0 है लेकिन जिसके A, I, J, equal है वो कोई constant word है लेकिन हो same होगा दोस्तों अलग नहीं होगा हम three by three matrix का देखते है दोस्तों zero zero सोरी दोस्तों यहां five आएगा अब कोई भी word ले लीजिए फाइव डू मर्जी आपके दोस्तों five zero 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 five तो यह दोस्तों देखिए यह scalar matrix है इसके बाद आता है दोस्तों identity matrix और इसे दोस्तों unit matrix भी कहते है तो दोस्तों unit matrix कौँछी होती है या identity matrix नाम से पता चल रहे है दोस्तों जिसके diagonal element one हो यानि कि a हमारा one zero zero one यानि कि दोस्तों यह one है तो यह identity matrix अगर यह किसी constant से multiply हो जाए दोस्तों तो यह scalar matrix कहलाएगा second example लेजे 3 by 3 matrix का दोस्तों यह 2 by 2 matrix थी हम 3 by 3 matrix लेते हैं one zero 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 one zero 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 one तो दोस्तों अगर इसमें भी किसी constant से multiply हो जाए दोस्तों तो दोस्तों diagonal बदली होईंगे तो यह हमारी scalar matrix कहला जाएगी अगर माल लीजे मैं इसे 5 से गुना कर दो देखिए दोस्तों उपर 5 ऐसे आजाएगा तो यह हमारी scalar matrix कहलाई यह वाली लेगिन दोस्तों अगर यह 5 ना हो one हो अगर मैं इस matrix को 5 से भाग देदू तो यह बन जाएगा दोस्तों और यह हमारी identity matrix है दोस्तों यानि की unit matrix अगली matrix आती है दोस्तों triangular matrix तो triangular matrix को नचों होती दोस्तों इसमें भी दोस्तों अगर आप नाम से जानना चाहें तो आप नाम से जान सकते हैं कोई दोस्तों देखे 3 by 3 के matrix है 1, 2, 3, 0, minus 1, 4 0, 0, 2 यह माल लीजिए 3 by 3 के matrix है दोस्तों तो दोस्तों इसमें देखे triangle बन रहा है दोस्तों तो यह triangular matrix है अब वो triangular matrix दोस्तों अपर triangular matrix भी होती है और below triangular matrix भी अगर अपर triangular matrix है दोस्तों तो यह है यह अपर triangular matrix है दोस्तों और lower अगर मैं कहूं lower triangular matrix मुझे चाहिए तो दोस्तो वो होई कि 1-2-1-0-0-3-0-2-5 तो देखिए दोस्तो इसमें triangle नीचे के ओर बन रहा है दोस्तो तो ये lower triangular matrix कहलाएगी दोस्तो और दोस्तो अगर triangle उपर की तरह बन रहा है तो upper triangular matrix मेरे हिसाब से दोस्तो अगर ये concept आपको समझ में आई गया होगा लेकिन कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तो इसमें सिर्फ upper और lower matrix की बाद इसके बाद दोस्तो आता है zero matrix zero matrix कौन सी matrix होती है दोस्तो बहुत ही असान है दोस्तो zero matrix इसको हम दोस्तो नल matrix भी कहती है तो दोस्तो एक्जाम्पल के तोर पे zero matrix कौन सी है जिसमें zero आप two के ले लिजिए दोस्तों या three by three के ले लिजिए जिसमें सारे element zero हो यह जो इनके अंदर लिखे जाते हैं पर इलमेंट्स बोलते है इसका m into n three by three का है दोस्तों लेकिन सारे element तो zero है दोस्तों अगली मेट्रिक्स आती है दोस्तों कमपेरेबल मेट्रिक्स माल लीजे ए है कोई ये है ए आई जे ए आई जे एम इंटु एन ओडर का है और बी है हमारा ए आई जे पी इंटु क्यू ओडर का तो दोस्तों इन में हम एम और पी हमारे बराबर होने चाहिए जब हम कमपेर कर सकते हैं और एंड यू अब देखते हैं एक्जामपल लेगे हमने ए लिया वन थ्री टू थ्री फोर जिरो और बी लिया दोस्तों एट वन नाइन जिरो वन टू और हमने सी लिया वन टू थ्री थ्री टू वन ठीक है दोस्तों तो दोस्तों इसमें हम ए और बी को तो कमपेर कर सकते हैं लेकिन सी मैट्रिक्स को कमपेर नहीं कर सकते यह ए मैट्रिक्स हमारी दोस्तों टू बाई थ्री की बी मैट्रिक्स है टू बाई थ्री की लेकिन C matrix है 3 by 2 की इसलिए compare नहीं हो सकती अब 11 में नंबर पे आती है दोस्तो equal matrix नाम से पता लग रहा है दोस्तो equal अब इस equal होने के दोस्तो दो condition होनी चाहिए पहली condition same order same order की हो और second condition है दोस्तो जो दोस्तो AIJ और BIG के corresponding elements है वो equal होनी चाहिए example के तोर पे मैं बता दू जैसे 378 210 है दोस्तो हैंने कहा यह equal है A7B21C तो दोस्तो देखे इसमें 7 equal है 1 equal है 2 equal है तो हम इससे A की value हमारी कितनी आ जाएगे दोस्तो 3 P की value 8 और C की value 0 तो हम इससे value पता कर सकते है equal matrix दोस्तो value पता करने के भी काम आती है तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही अब हम अगली वीडियो लेकर मिलते हैं और दोस्तो आप मेरे चैनल को ज़्यादा है ज़्यादा subscribe कीजिएगा और like कीजिएगा comment करना भूलिएगा मत धन्यवाग